यदि आपको Erectile Dysfunction की समस्या है और आप कच्चा प्याज नहीं खाते हैं तो आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। नमस्कार, मैं हूं आपका sexologist Deepak Arora. हमारे क्लिनिक्स दिल्ली और चंडीगढ़ दोनों जगह पे हैं। मोहाली में भी हमारा एक क्लिनिक है। उसके साथ साथ हम ऑनलाइन कंसल्टेशन भी देते हैं हमारी वेबसाइट Dr. Arora's dot com के थ्रू। पिछले 20 साल से भी ज़्यादा वक्त के दौरान में हमने 1.5 लाख से भी ज़्यादा लोगों की मदद की है उनको बेहतरीन SEX LIFE पाने में, और अब हम करोड़ों लोगों की मदद के लिए यूट्यूब के माध्यम से इंफॉर्मेशन पहुंचाते हैं। चलिए, जिन जिन लोगों को Erectile Dysfunction की समस्या रहती है या उनको समस्या नहीं है, उनको ऐसा लगता है कि यार SEX LIFE को और बेहतरीन बनाना है मुझे, तो उन सबको raw onion, कच्चा प्याज जरूर खाना चाहिए। हो सके तो आप तीनों वक्त के खाने के साथ कच्चा प्याज खाइए। ये ऐसा ही अंडरस्टैंड के तीनों वक्त के खाने के बाद कई बार आपको ऐसा लगता है कि मुंह में से अनियन की जो स्मेल आती है वो बहुत परेशान करती है। आप कच्चा प्याज खाने के बाद आप थोड़ा सौंफ खा सकते हैं, ब्रश कर सकते हैं, उससे आप उस स्मेल को कंट्रोल कर सकते हैं। मगर कच्चा प्याज जो होता है ना, वो आपकी लाइफ में आपको SEX LIFE को बेहतरीन करने के लिए, आपकी इरेक्शन को बेहतर करने के लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है। इनफैक्ट आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाने में बहुत अच्छा साबित हो सकता है। इनफैक्ट अभी कुछ दिन पहले एक नई फिल्म आई है नेटफ्लिक्स पे, थाई मसाज। उसमें चाहे वो सीन मजाक की तरह दिखाया गया हो, चाहे वो सीन इलाज की तरह दिखाया गया हो, मगर उसमें भी जो लीड रोल में गजराज राव जी रोल कर रहे हैं, लीड रोल में जो होते हैं बुजुर्ग, उनको Erectile Dysfunction की समस्या होती है और वो कहीं डॉक्टर के पास जाने में शर्मा रहे होते हैं। उनको कोई किसी बुजुर्ग पहलवान के पास कोई लेके जाता और वो बुजुर्ग पहलवान का उस बुढ़ापे में एक नई औलाद हुई होती है। सो वो सब जगह मशहूर होते हैं वो बुजुर्ग पहलवान की इतनी उम्र में भी देखो 80-85 साल की उम्र में अब इनका बच्चा पैदा और नया ही बीवी से हुआ है। तो वो उनके पास इलाज के लिए जाते हैं कि बताइए क्या करूं, तो वो बुजुर्ग उनको कहते हैं कि कच्चा प्याज खाया करो और खूब एक्सरसाइज करो। वो तो कहते हैं डंड पे लो। देखो, यदि आप कच्चा प्याज दिन में 3-4 दफ़ा अपने मील्स में ऐड कर लेते हैं, अब 5-4 प्याज अगर आप खा लेते हैं कच्चे प्याज रोज के, और कम से कम 40 मिनट की ब्रिस्क वॉक करते हैं या कोई भी रिगरस ऐसी एक्सरसाइजेज करते हैं जो आपके ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाने में मदद करती है, जो आपके हार्ट की स्ट्रेंथ को बढ़ाने में मदद करती हैं, वो सारी एक्सरसाइजेज कच्चे प्याज के साथ आपके Erectile Dysfunction से बाहर निकलने में आपकी बहुत मदद करेंगी।
आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ाने में बहुत मदद करेंगी। और यदि Erectile Dysfunction की अभी सिर्फ शुरुआत हो रही, जिसको हम कहते हैं ना कि बत्ती जो ऐसे झपझपाने लगी है कि अभी पूरे तरीके बत्ती बुझी नहीं है, थोड़ा जग रही है बुझ रही है, ऐसे ऐसे होने लग गई, इरेक्शन आता है जाता है, अभी Erectile Dysfunction की शुरुआत हो रही है, माइल्ड Erectile Dysfunction है, या कुछ केसेस में मॉडरेट Erectile Dysfunction में भी Erectile Dysfunction से पूरे तरीके रिकवर करने में मदद मिल सकती है कच्चे प्याज से। और यदि आपको सीवियर Erectile Dysfunction, आपको ऐसा लगता है कि अब तो छः महीने से ज़्यादा हो गए कि ये साहब तो बस ऐसे ही रहते हैं, कभी ऐसे हुए ही नहीं, तो वो सीवियर Erectile Dysfunction हो सकता है। वहाँ पे आपको साथ-साथ चिकित्सक की, डॉक्टर की, sexologist की मदद की भी ज़रूरत पड़ सकती है। यदि आप चाहें तो आप हमारे डॉक्टर से भी बात कर सकते हैं। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आप किसी भी शहर में रहते हैं, आपको ऑनलाइन कंसल्टेशन हमारे डॉक्टर्स के माध्यम से मिल सकती है। आप चाहें तो हमारे दिल्ली, चंडीगढ़ या मोहाली के किसी क्लिनिक में पर्सनली विजिट करके हमारे डॉक्टर से मिल सकते हैं। मगर कच्चा प्याज ऐड कर लीजिए और यदि इरेक्शन की समस्या बहुत ज़्यादा है तो डॉक्टर की सलाह लीजिए, मगर अपनी लाइफ को बेहतरीन कीजिए, अपनी SEX LIFE को ग्रेट SEX LIFE में बदल लीजिए।